महिला दिवस के उपलक्ष में अखिल भारती माजी महाशवा एकाई द्वारा महिलाओं के सम्मान में एक कारीकरम आयोजित किया गया जिसमें समाज में संगर्स करके अपने परिबार का भरण पूर्शन कर रही महिलाओं को सम्मानित किया गया माजी महाशवा एकाई दतिया अपने समाज के प्रतिक काफी अग्रसर है समाज में महिलाओं को सम्मान मिले उनकी प्रतिष्टा बड़े इसी को लेकर माजी महाशवा एकाई ऐसे आयोजन अक्सर संचालित करती रहती है माजी समाज में महिलाएं अपने सम्मान से काफी दूर है जहां आज पूरे देश में महिला दिवश मनाया जा रहा है तो वहीं समाज के लिए आज माजी धरमशाला में समाज के लिए जावरुप महिलाओं का समाज के सामने सम्मानित किया गया वही माजी समाज के प्रदेश अध्यक्ष महिस के वट का कहएना है कि समाज में महिलाओं को सम्मान मिलना चाहिए और हमारे समाज में नारी शक्ति का इस्तान सबसे उपर है समाज में हर एक नारी को आँगे बढ़ना चाहिए और हमें सबसे पहले तो हमारी फैमिली को हमारी समाज के सभी भाई और बहनों को हमें समाज की महिलाओं को आँगे बढ़ने का रोध करना चाहिए और उन्हें आंगे बढ़ाने के लिए हमें सपोर्ट करना चाहिए मैं सभी माजी समाज के भाई बेहनों और उनकी फैमिली से निवेदन करती हूं कि सभी बेहनों का साथ दे और उन्हें आंगे बढ़ाएं आज की समय में महलाओं का सामान काफी प्रसंसनी है माजी समाज द्वारा जो आज महलाओं को सम्मान किया गया है उसके लिए पूरे माजी समाज का मैं बहुत धन्यवाद देती हूँ संदेश इतना ही देना चाहूंगी कि अगर मन में ठान ली है तो वो करना ही है और करके ही रहेंगे आज की महलाओं किसी से पीछे नहीं है और हमेशा नंपर एक पर रहेंगी आज इंतराष्टिये महला दिवस्के मौके पर अखिल भारती माजी सवा ने महला मात्रशक्ति का सम्मान किया है और इस दिशा में ये पहला कदम है हम निरंतर मात्र सक्ति को संग्ठित करेंगे और उनके सम्मान में हर्द कदम पल प्रतीपल उठाते रहेंगे और आने वाले समय में मात्र सक्ति को संग्ठित कर माजी समाज का नाम रोशन करने की प्रथा प्रचलित करेंगे यसा मेरा विश्वास है